नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा देख रहे हैं सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh संतोषी। दीपावली की बहुत सारी हार्दिक शुभकामनाएं नक्षत्र 27 मीडिया परिवार की तरफ से, हमारे कल्चर वैली की तरफ से, पश्चिमेश्वर शनिधाम की तरफ से, नक्षत्र 27 प्रोडक्शन हाउस की तरफ से, हमारे सहयोग संस्कार संस्था की तरफ से, एन 27 न्यूज़ चैनल की तरफ से, जो भी हमारी संस्थाएं हैं, जितने भी हमारे साथ काम करने वाले हैं, उन सब की तरफ से आप सबको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव आप सब पर बनती रहे, ऐसी हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। हैप्पी दिवाली। तो मित्रों, आज का दिन आपके लिए परम पावन, पुनीत और शुभ हो। आप सबको हमारी तरफ से शुभकामनाएं देते हैं। क्या उपाय करना होगा आज आप सबको दिवाली के लिए, खास तौर पर इसकी जानकारी देंगे। आज कौन सा वो दान करना हर राशि के लिए बहुत जरूरी है, इसकी जानकारी हम बताएंगे। कौन सा दान आज जरूर करें मिलाकर हर राशि वाले, इसकी जानकारी ज्योतिष जरा हटके कार्यक्रम में आपको प्राप्त होगी, जो आज ही के दिन आपको मिल जाएगा। राशि के अनुसार घर से निकालना है कुछ, ये हम अभी बता रहे हैं। देखना ना भूलिएगा अपना खास राशिफल दिवाली स्पेशल।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
आइए जानकारी लेते हैं आज के पंचांग की। कार्तिक माह अमावस्या तिथि है आज। चंद्रमा तुला राशि में, नक्षत्र रहेगा चित्रा सुबह सात बजकर बयालीस मिनट तक, इसके बाद स्वाति। योग रहेगा प्रीति, तद अनुसार दिनांक 4 नवंबर दिन गुरुवार। आज शुभ दीपावली है। दोपहर डेढ़ से तीन बजे तक राहु काल और सुबह नौ से साढ़े दस तक गुलिक काल। राहु काल अशुभ होता है, जिसमें नए और शुभ काम के लिए शास्त्र मना करते हैं। गुलिक काल शुभ होता है, जो चाहे आप करें, हर काम आपके बनेंगे। अभी लगातार आप हमसे 12 नवंबर तक गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं। आइए शुरुआत करते हैं अब आज के भविष्यवाणी की और जानते हैं कि राशि अनुसार आज घर से क्या निकालना बहुत जरूरी है। आइए जानते हैं भविष्यवाणी में। mesh rashi, पढ़ाई करेंगे, जरूर करिएगा, आज अनुभव अच्छा होगा। व्यापार बहुत अनुकूल है, हर प्रकार की शुभता रहेगी।
प्राइवेट सेक्टर आपके लिए तनाव देगा, नौकरी में उलझन आ सकती है। सरकारी क्षेत्र मजबूती दे रहा है, धन का लेन देन शुभ होगा। दाम्पत्य जीवन कष्ट देगा, सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। लव लाइफ अनुकूल रहेगा, मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, किडनी और बैक की प्रॉब्लम जरूर होगी। प्रयोग के तौर पर आज के दिन घर से क्या निकालें आप? कोई भी लोहे का सामान जो जंग लग गया हो, खराब हुआ हो, छोटा मोटा बड़ा जितना, जरूर निकालिएगा। क्या नहीं करना है? आज उधार किसी कीमत पर नहीं देना है। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 62। vrishab rashi, पढ़ाई के लिए आपको बड़े अवसर मिलेंगे, शिक्षा में लाभ जरूर पाएंगे आप। व्यापार तकलीफ देगा, रिस्क लेना भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी आज आपके लिए सकारात्मक रास्ते खोलेगी और सब कुछ बहुत शुभ होगा। सरकारी क्षेत्र में स्थिति कुछ गड़बड़ होगी शाम के बाद, तो लेन देन ध्यान से करिएगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच स्नेह बना रहेगा, बच्चों का सुख मिलेगा, बट लव लाइफ आपके लिए मुश्किल दे रही है, कुछ न कुछ तनाव बढ़ सकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, कमर और आंखों की समस्या जरूर रहेगी। वृषभ वाले घर से क्या जरूर निकालें आज दिवाली के दिन? पुरानी कोई भी जो फट चुका हो, ऐसी कोई स्टेशनरी किताब जो फटी हुई हो, घर से बाहर निकालिए। अगर वो धार्मिक है तो जरूर निकालिए। क्या नहीं करना है? आज उधार नहीं लेना है, लेना भी नहीं है। शुभ रंग भूरा, भाग्य प्रतिशत छप्पन। 4 नवंबर शुभ दीपावली, दिन गुरुवार, मिथुन राशि। मुश्किलों से बाहर निकल आएंगे, परेशानियां आज दूर होंगी। व्यापार तकलीफ देता, लेकिन आप उस पर जीत हासिल करेंगे। प्राइवेट सेक्टर मस्त है, किसी तरह की चिंता नहीं होगी। सरकारी क्षेत्र उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए मुश्किलें आएंगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पति पत्नी के बीच स्नेह रहेगा, बच्चों का सुख मिलेगा, बड़े निर्णय होंगे। लव लाइफ की स्थिति में आज सुधार नहीं है, अपनी वाणी पर अंकुश रखना जरूरी होगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? अगर आपकी राशि मिथुन है तो प्रयोग के तौर पर आज माँ लक्ष्मी को प्रणाम करके इलेक्ट्रॉनिक आइटम कोई बहुत बिगड़ गया हो, कंडम प्रेस हो, बाल ओल सुखाने वाला कुछ भी जो बहुत पुराना हो, ऐसा आज घर से निकालिएगा। आप किसी भी ज़रूरतमंद को दे सकते हैं। क्या नहीं करना है? आज बड़बोलापन नहीं दिखाना है। ग्रे कलर शुभ है, 60% का भाग्य है। कर्क राशि, दिनांक 4 नवंबर, शुभ दीपावली। क्या निकालें घर से? जरूर कर्क राशि बताएंगे हम। शिक्षा के लिए आज सुधार की स्थिति बन रही है। शिक्षा के क्षेत्र में कोई मुश्किल नहीं है। व्यापार जबरदस्त है, हर प्रकार की शुभता है। प्राइवेट सेक्टर तनाव दे रहा है, मुश्किलें आज जरूर आएंगी। सरकारी क्षेत्र आपके लिए जबरदस्त है, हर प्रकार से अनुकूल रहेगा। दाम्पत्य जीवन, आहा क्या मामला है, सब कुछ बहुत शुभ है। लव लाइफ की स्थिति में आज तनाव बढ़ रहा है, कठिनाइयों का दौर रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट, बैक की प्रॉब्लम, आंख की समस्या होगी। क्या उपाय करना चाहिए आज? घर से क्या निकालें कर्क वाले? स्टील का कोई बहुत पुराना बर्तन आज किसी को जरूर दान करिएगा। क्या नहीं करना है आज? अपने राज किसी को बताने नहीं है। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत 61। सिंह राशि, दिवाली स्पेशल, 4 नवंबर दिन गुरुवार। पढ़ाई आज अद्भुत है, विलक्षण लेवल पर है, खूब मन लगेगा, मजबूती आएगी, लोगों का आशीर्वाद मिलेगा। व्यापार आपके लिए जबरदस्त अनुकूल चलेगा। बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके स्वभाव के अनुसार आगे बढ़ेगा। प्राइवेट सेक्टर में शुभता जरूर मिलेगी, लेकिन सरकारी क्षेत्र तनाव दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ भी सकारात्मक नहीं है। आज दाम्पत्य जीवन उठापटक दिखा देगा। किसी बात पर दोनों में बहस होगा। वर्ष वर्ष का दिन है, बहस ना होने दीजिएगा। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर और किडनी की समस्या दिखा रहा है। क्या दान में निकालना है आज सिंह राशि वालों को? आज गेहूं का दान जरूर कर दीजिएगा जरूरतमंद को। क्या नहीं करना है आज? खुद को किसी कठिनाई में मत डालिएगा। शुभ रंग केसरिया, भाग्य प्रतिशत चौवन, फिफ्टी फोर। कन्या राशि, रास्ते खूब सारे खुल रहे हैं, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, शिक्षा में रुकावट दूर हो रही है, व्यापार अच्छा चलेगा, तनाव से मुक्ति मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर कठिनाई पैदा करेगा, सोच समझकर निर्णय लीजिए। सरकारी क्षेत्र में अनुकूलता है, लाभ होता जाएगा। दाम्पत्य जीवन कष्ट देगा, मुश्किलें आ सकती हैं। लव लाइफ में हर प्रकार की शुभता है, मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट, किडनी, आंख की समस्या रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए कन्या राशि वालों को? आज का दिन लोहे का कोई आइटम कन्या राशि वाले घर से जरूर निकालें, जो पड़े पड़े जंग खा रहा हो, मुश्किल में डाल रहा होगा। क्या नहीं करना है आज का दिन? किसी से विवाद न होने दीजिएगा। काला रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य है। तुला राशि, समय आपके लिए खूब अनुकूल रहेगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार में शुभता है, बिजनेस में आप बहुत अच्छे से आगे बढ़ेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता दे रहा है, तनाव से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र बहुत अनुकूल है, बहुत अच्छे अवसर मिलेंगे। दाम्पत्य जीवन मुश्किलों से बाहर निकालेगा, बच्चों का सुख मिलेगा। लव लाइफ कठिनाई में डाल रहा है, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में कमर, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या घर से निकालना है तुला राशि वालों को आज के दिन?
ध्यान दीजिएगा, कोई फटा हुआ अपना पुराना कपड़ा आज घर से जरूर निकालिएगा। क्या नहीं करना है, बड़ों को जवाब नहीं देना है। तुला राशि के लिए ऑरेंज कलर शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, अद्भुत अवसर है आज आपके लिए। पढ़ाई में खूब मन लगेगा, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक नुकसान से बाहर निकलेंगे, बिजनेस में एकदम से जंप आएगा। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल है, मुश्किलों का हल है आज। सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ेगा, मुश्किलें आएंगी, बड़ा प्रेशर ना लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन जबरदस्त अच्छा है, बच्चों का सुख मिलेगा। पुराने गिले शिकवे एकदम से दूर होंगे। आज एक थाली में खाएंगे। लव लाइफ में कुछ उलझने थीं, दोपहर तीन बजे के बाद सुलझ जाएंगी। स्वास्थ्य अच्छा है, आंखों की स्थिति ठीक हो रही है, मुश्किलों का हल निकल रहा है। दवाओं पर निर्भरता भी कम होगी। प्रयोग क्या करना है, घर से क्या निकालना है। आज वृश्चिक राशि वालों को तांबे का कोई वस्तु घर से निकाल दीजिए, फटा पुराना टूटा फूटा जो भी हो। क्या नहीं करना है, आज बड़ों से जवाब तलब मत करिएगा। हरा रंग शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य। धनु राशि, 4 नवंबर, शुभ दीपावली। पढ़ाई के लिए माहौल तैयार है, शिक्षा में किसी तरह का दुराव नहीं, लाभ होगा जरूर। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर तनाव देगा, आज लेन देन में मुश्किलें आएंगी। सरकारी क्षेत्र प्रमोशन दे रहा है, बाहर से कहीं कुछ अच्छा ऑर्डर आ सकता है आपके सकारात्मक पक्ष में। दाम्पत्य जीवन जबरदस्त है, सौहार्द है, शुभता है, मुश्किलों का हल है। लव लाइफ में कठिनाइयां आएंगी, सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, किडनी और आंख की समस्या रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए धनु राशि वालों को? प्रयोग के तौर पर घर से बाहर निकालना आपको, धनु राशि वालों को, जो आज आपको सबसे ज़्यादा इरिटेट करता हो उसे बाहर निकालिएगा। क्या नहीं करना है, अपने राज नहीं बताने हैं। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मकर राशि, पढ़ाई के लिए अवसर आज मिलेगा, मित्र मददगार साबित होंगे, लोन आदि के लिए अप्लाई कर सकते हैं। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में कोई काम नहीं रुकने वाला है, आगे बढ़ते जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए तनाव देगा, स्थिति आपके हाथ से बाहर जा रही है। <coughs> सरकारी क्षेत्र में दबदबा कायम रहेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे, मुश्किलों का हल निकलेगा। दाम्पत्य जीवन कष्ट दे रहा है, परेशानियां बढ़ रही हैं, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। लव लाइफ में उलझन है, मुश्किल है, परेशानी है, लेकिन आप संभाल सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द, आंख और किडनी की समस्या होगी। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मकर है? आज माँ लक्ष्मी को प्रणाम करके प्लास्टिक का टूटा हुआ कोई भी वस्तु, बाल्टी, लोटा, जो भी मग रोग रखते हैं प्लास्टिक का, उसे आप बाहर निकाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है, आज लंबी यात्रा नहीं करना है। नीला रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य। कुंभ राशि, थोड़ा सा समय आपके लिए कष्ट साध्य है, पढ़ाई नहीं हो पाएगी, मन विचलित रहेगा, कुछ पुरानी समस्याएं आ सकती हैं। व्यापार अच्छा है, कोई रुकावट नहीं है, परेशानियों से बाहर निकल रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल है, अवसर अच्छे मिलेंगे, मजबूती आएगी। सरकारी क्षेत्र उलझन देगा, गवर्नमेंट सेक्टर वालों को संभलने की आवश्यकता है, सावधान रहें। दाम्पत्य जीवन आपके लिए बहुत अच्छा है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ में किसी प्रकार की समस्या नहीं है, हर प्रकार की शुभता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, कमर दर्द और आंख की समस्या रहेगी। प्रयोग क्या करना चाहिए? आज घर से क्या निकालना है? कुंभ राशि वालों को आज लोहे के कोई औजार घर में जो होते हैं उसे आप निकाल दीजिएगा, जो पुराना हो गया हो, जंग जिसमें लगा हो। क्या नहीं करना है? आज उधार नहीं देना है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत उनचास। अंतिम राशि मीन। पढ़ाई अच्छी है, शिक्षा में लाभ होगा, व्यापार बेहतर चलेगा, प्राइवेट सेक्टर में प्रमोशन है, सरकारी क्षेत्र मुश्किल देगा। आज धन की स्थिति खराब हो सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा, पति पत्नी के बीच सौहार्द है। लव लाइफ में उलझन बढ़ेगी। आज स्वास्थ्य में माइग्रेन और पेट की दर्द की शिकायत रहेगी। प्रयोग क्या करना है? आज घर से फटे कपड़े निकालने जरूरी हैं आपको। क्या नहीं करना है? आज दूसरों के घर में ताक झांक नहीं करना है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत साठ। जल्दी वापस आते हैं, देखिए कहां कब कैसे मिल सकते हैं। कार्यक्रम जारी है। एक बार फिर से बहुत स्वागत है, देख रहे हैं दिवाली स्पेशल। आगे बढ़ेंगे, बताएंगे आज का भाग्याक्षर और इसके बाद आज की सक्सेस की क्या विशेष करना है आज के उन लोगों को जिनको आज जन्मदिन मिला है, जिनको आज जन्मदिन का सौगात मिला है, उनको क्या करना है खास, इसकी जानकारी हम आपको देंगे। पहले आइए जानते हैं आज का भाग्याक्षर। mesh rashi, ल अक्षर वृषभ भ, मिथुन ख अक्षर कर्क फ, सिंह ह अक्षर कन्या ब, तुला स अक्षर वृश्चिक ह, धनु प अक्षर मकर टा, कुंभ व अक्षर मीन चा। ये आपके अपने शुभ भाग्याक्षर हैं। सादे चौकोर कागज पर लाल रंग के इंक वाली कलम से लिखना है और अपने पास रखना है। अब आइए जानते हैं आज की सक्सेस की। एक सफ़ेद धागे में हल्दी लगाकर कहीं रख दीजिएगा। एक सफ़ेद धागे में हल्दी लगाइएगा और कहीं पर भी ले जाकर रख दीजिएगा। आइए जानते हैं आज जिनका शुभ जन्मदिन है उनको क्या विशेष करना चाहिए। पहले तो हार्दिक शुभकामनाएं। तीन बच्चों की शिक्षा में मदद करके दो विधवाओं को आज भोजन कराइएगा।
जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, एक केले का पौधा पति पत्नी मिलकर कहीं लगा दें और दो लोगों को खाना खिलाइए। बस आप सबको बहुत सारी शुभकामनाएं। माँ लक्ष्मी की कृपा आप सब पे बनी रहे। Wishing you very happy Diwali. परमपिता परमेश्वर आप सबको स्वस्थ रखें, प्रसन्न रखें। एक बार फिर से दिवाली की बहुत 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 सारी शुभकामनाएं। नमस्कार।